हेलो गाइस, आज हम एक ऐसे फंड के बारे में बात करने वाले हैं जिस फंड के जरिए आप बैंकिंग सेक्टर्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं, जिस फंड ने सिक्स मंथ में thirty four point seventy eight percent के रिटर्न्स दिए हैं। तो आज हम रिव्यू करेंगे Tata banking and financial service fund को। इस फंड के रिव्यू के प्रोसेस में चेक करेंगे इस फंड के बेसिक्स इंफॉर्मेशन, पास्ट परफॉर्मेंस में risk and return test and fund के पोर्टफोलियो एनालिसिस, और वीडियो के एंडिंग में हम देखेंगे इस फंड का कंक्लूजन, जहां पर हम ये चेक करेंगे कि आपको अब इस फंड में इन्वेस्ट करना चाहिए या फिर इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए। अगर आपको अगर इस फंड में इन्वेस्ट करना चाहिए तो आपको अपने इन्वेस्टमेंट का कितना परसेंट आपको इस फंड में इन्वेस्ट करना चाहिए या फिर अदर नहीं करना चाहिए, जानेंगे इन दिस वीडियोस। तो चलिए शुरू करते हैं। उसके पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर इस बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे इस फंड के बेसिक्स इंफॉर्मेशन के बारे में। तो ये एक इक्विटी बैंकिंग सेक्टर्स फंड है जिसकी एसेट साइज है 596.15 करोड़। इस फंड को मैनेज करते हैं मिस्टर सोनम उदासी और मिस्टर अमेश शेट्टी, जहां पर मिस्टर सोनम उदासी 11,690 करोड़ फंड और 8 स्कीम्स को मैनेज करते हैं। इन्हें फाइनेंस इंडस्ट्रीज का 21 इयर्स का एक्सपीरियंस है। वहीं पर मिस्टर अमेश शेट्टी 5,404 करोड़ और 8 स्कीम्स को मैनेज करते हैं। इन्हें फाइनेंस इंडस्ट्रीज का 13 इयर्स का एक्सपीरियंस। इस फंड का expense ratio 1.04% compare to others fund. इस फंड का एक्सपेंस रेशियो आपको थोड़ा सा एवरेज देखने मिल जाता है। और इस फंड की कैश होल्डिंग है 3.66%। मतलब जब भी आप इस फंड में कोई भी अमाउंट इन्वेस्ट करते हैं तो फंड मैनेजर्स अपने पास 3.66% अपने पास कैश रखता है और बाकी के अमाउंट को मार्केट में इन्वेस्ट कर देता है। और आप इस फंड में कभी भी इन्वेस्ट कर कभी भी आप विड्रॉवल्स ले सकते हो। आपको यहाँ पर कोई भी लॉकिंग पीरियड देखने को नहीं मिलता है। और ये एक एक्टिव फंड है। ये फंड लॉन्च हुआ था 28 दिसंबर 2015 को, मतलब अभी तक इस फंड को 5 इयर्स अप्रोक्सीमेटली हो गए हैं। और आप इस फंड में investment S I P five hundred rupees and lump sum amount five thousand invest कर सकते हैं। एग्जिट लोड, अगर आप इस फंड से 365 डेज के पहले अगर आप इस फंड से विड्रॉ लेते हैं तो आपके एग्जिट पर 12% के इन्वेस्टमेंट पर 1% का चार्ज लगेगा, अदरवाइज 0%। इस फंड का बेंचमार्क है Nifty financial service total return index. Tax implication, अगर आप इस फंड से 1 ईयर्स के पहले एग्जिट लेते हैं तो आपके एग्जिट पर 15% का टैक्स लगेगा। अगर आप इस फंड से 1 ईयर्स के बाद विड्रॉ लेते हैं तो आपके 1 लाख प्लस के रिटर्न्स पर 10% का टैक्स लगेगा। और गाइस, ये जो टैक्स लगेगा वो आपके रिटर्न्स पर लगेगा, आपके इन्वेस्टमेंट के अमाउंट पर नहीं।
अभी हम चेक करेंगे इस फंड के पास्ट परफॉर्मेंस रिटर्न टेस्ट, जहां पर हम चेक करेंगे कि इस फंड ने पास्ट ईयर्स में कैसे परफॉर्मेंस किया है। जहां पर हम चेक करेंगे इस फंड के short term, mid term and long term के रिटर्न्स हैं। तो इस फंड ने शॉर्ट टर्म में थ्री मंथ में thirty two point sixty four percent के रिटर्न्स दिए। वहीं पर बेंचमार्क ने थ्री मंथ में thirty eight point seventy six percent के रिटर्न्स दिए। मतलब इस फंड ने शॉर्ट टर्म में अपने बेंचमार्क को बीट नहीं कर पाया है। वहीं पर इस फंड ने मिड टर्म में सिक्स मंथ में thirty four point seventy eight percent and one years में फोर पॉइंट सेवेंटी वन परसेंट के रिटर्न्स दिए। वहीं पर बेंचमार्क ने वन ईयर्स में four point fifty nine percent के रिटर्न्स दिए। मतलब इस फंड ने शॉर्ट टाइम में अपने बेंचमार्क को बीट नहीं कर पाया है, लेकिन मिड टर्म में इस फंड ने बेंचमार्क को बीट कर दिया है। अब वहीं पर इस फंड ने लॉन्ग टर्म में टू इयर्स में fifteen point eighty one percent के रिटर्न्स दिए, फाइव ईयर्स में nineteen point twenty eight percent के रिटर्न्स दिए। वहीं पर बेंचमार्क ने फाइव ईयर्स में seventeen point eighty seven percent के रिटर्न्स दिए। मतलब इस फंड ने शॉर्ट टर्म में अपने बेंचमार्क को बीट नहीं कर पाया है, लेकिन mid term and long term इस फंड ने बेंचमार्क को काफ़ी अच्छे से बीट कर दिया है। और इस फंड ने लॉन्ग टर्म में 19.18% के एनुअली कंपाउंडिंग सीएजीआर रिटर्न्स दिए हैं। अभी हम बात करेंगे इस फंड के पास्ट परफॉर्मेंस रिस्क रेशियो की। तो इस फंड का स्टैंडर्ड डिविएशन है 24.7, वहीं पर कैटेगरीज का 14.61। इस फंड का बीटा है 0.87, वहीं पर कैटेगरीज का 0.61। इस फंड का शार्प रेशियो है 0.33 एंड कैटेगरीज का है 0.14। इस फंड का अल्फा है minus three point forty two and categories का है माइनस वन पॉइंट फोर्टी नाइन। अगर आपको नहीं पता कि standard deviations, beta, Sharpe ratio and alpha क्या होता है, तो आप हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना, तो हम इस टॉपिक्स पे एक स्पेसिफिक वीडियोस बना देंगे। अभी हम चेक करेंगे इस फंड के returns on S I P and lump sum amount. अगर आपने इस फंड में आज से फाइव ईयर्स पहले एवरी मंथ फाइव थाउजेंड इन्वेस्ट करते इस फंड में, तो अब तक आप इस फंड में थ्री लाख रुपीज़ इन्वेस्ट कर चुके होते, जो आपके थ्री लाख रुपीज़ बन जाते four lakh eighty one thousand six hundred fifty four rupees, मतलब one lakh eighty one thousand six hundred fifty four rupees का प्रॉफिट। वहीं अगर आपने इस फंड में आज से फाइव ईयर्स पहले फाइव लाख रुपीज़ का लमसम अमाउंट इन्वेस्ट किया होता तो आपके फाइव लाख रुपीज़ बन जाते eleven lakh ninety three thousand one hundred seventy two rupees, मतलब six lakh ninety three thousand one hundred seventy two rupees का प्रॉफिट। ये पावर होती है लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट की। अभी हम चेक करेंगे इस फंड के पोर्टफोलियो एनालिसिस, जहां पर हम चेक करेंगे इस फंड के allocations and top ten stocks holding. इस फंड का पोर्टफोलियो टर्नओवर रेशियो 43.27%, वहीं पर कैटेगरीज का एवरेज टर्नओवर रेशियो है 113.87%। ये फंड 96.36% इक्विटी में इन्वेस्ट करता है, मतलब इस फंड का जो ज़्यादा परसेंटेज इक्विटी में ही इन्वेस्टेड है, जहाँ पर हमारा रिस्क थोड़ा ज़्यादा देखने को मिल जाता है, लेकिन रिस्क के साथ में यहाँ पर आपको रिटर्न्स भी काफ़ी अच्छे देखने मिल जाते हैं। और ये फंड डेप्ट में इन्वेस्ट नहीं करता है।
और ये फंड अपने पास 3.64% अपने पास कैश रखता है। ये फंड 17 स्टॉक्स में इन्वेस्ट करता है, जहां पर लार्ज कैप स्टॉक्स में 57.65%, मिड कैप स्टॉक्स में 7.4% एंड स्मॉल कैप स्टॉक्स में 5.95% एंड अदर स्टॉक्स में 25.36% इन्वेस्ट करता है। ये जो फंड है banking sectors fund है, जो बैंकिंग एंड फाइनेंस में ही इन्वेस्ट करता है। इस फंड के टॉप 10 स्टॉक्स होल्डिंग, ये fund H D F C bank, I C I C I bank, housing development finance corporation, Kotak Mahindra bank, Axis bank, H D F C life insurance corporation limited, state bank of India, S B I cards payment services, H D F C assets management company and city union bank जैसे अदर्स 7 स्टॉक में फंड इन्वेस्ट करता है। हेलो गाइस, अभी तक हमने इस फंड के सारे पैरामीटर्स को चेक कर लिया है, जहां पर हमारा कंक्लूजन ये निकल के आता है कि अगर आपको फाइनेंस एंड banking sectors में इन्वेस्ट करना है तब आप इस फंड में इन्वेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि इस फंड ने लॉन्ग टर्म में 19.18% के सी ए जी आर रिटर्न्स दिए हैं। अगर आप इस फंड में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो आप अपनी इन्वेस्टमेंट का 5 टू 10% इन्वेस्ट कर सकते हैं। लेकिन अगेंस्ट गाइस, ये जो फंड है वो banking sectors fund है, जो बैंकिंग एंड फाइनेंस सेक्टर्स में ही इन्वेस्ट करता है। इस फंड के जरिए आप इन सेक्टर्स में इन्वेस्ट कर सकते हो। आपको इस फंड के जरिए अदर सेक्टर्स में इन्वेस्ट करने का ऑप्शन नहीं मिलता है। और आप इस फंड में investment S I P five hundred rupees and lump sum five thousand invest कर सकते हैं। और आप इस फंड में invest Groww app, Paytm money, others platform या फिर इनकी ऑफिशियल वेबसाइट से भी इन्वेस्ट कर सकते हो, जिसका लिंक आपको हमारे नीचे डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। कैसे अगर आपको नहीं पता कि 2021 के best mutual funds कौन से हैं तो इसका लिंक्स आपको ऊपर आई बटन्स पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक जरूर करना और अपने फ्रेंड फैमिली के साथ जरूर शेयर करना, ताकि वो भी mutual fund में इन्वेस्ट कर अच्छे रिटर्न्स बना सके। चलिए, जय श्री कृष्ण, जय स्वामीनारायण, टेक केयर, बाय बाय।